हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKS_OFFICIAL में। इसके पिछले क्लासेस में हम सभी साइंस सीरीज का पांचवा क्लास कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी क्लासेस का लिंक दे दिया गया है, वहां से आप देख सकते हैं। यह साइंस सीरीज सभी वनडे एग्जाम जैसे railway ALP, technician, NTPC, RPF, SSC इन सभी एग्जामों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, जीवन के द्विनाम पद्धति के दो घटक कौन से हैं? ऑप्शन ए स्थानीय नाम और जाति विशेषण, ऑप्शन बी वंश नाम और जाति विशेषण, ऑप्शन सी जाति नाम और जाति विशेषण, ऑप्शन डी कुल का नाम और जाति विशेषण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करके जल्दी बताइए। तो देखिए, जो जीवों के जो द्विनाम पद्धति के दो घटक हैं वो है वंश और जाति। ये दोनों ही क्या है, जीवों के द्विनाम पद्धति के दो घटक हैं। पहला है वंश और जाति। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए, द्विनाम पद्धति का जो ये विकास हुआ ये किसने किया? तो ये कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने किया। द्विनाम पद्धति का विकास कैरोलस लीनियस ने किया था। देखिए, प्रत्येक जीवधारी का नाम लैटिन भाषा के दो शब्द से बनता है, जैसे वंश और जाति। ये दो नामों से द्विनाम पद्धति आया। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है वह होता है Homosapiens, जिसमें होमो है वह वंश का नाम है तथा सेपियंस जो है वो जाति का नाम है। इस तरह द्विनाम पद्धति किसने दिया? कैरोलस लीनियस ने। वंश और जाति के नाम पर ये द्विनाम पद्धति आया। तो जीवन के द्विनाम पद्धति के दो घटक कौन कौन से हैं? वंश और जाति विशेषण। ये आप लोग समझ गए होंगे। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्वच्छ जल की मछलियां कौन सी हैं? ऑप्शन ए रोहू मछली, ऑप्शन बी कतला मछली, ऑप्शन सी यह दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए, जो स्वच्छ जल होता है, स्वच्छ जल में ये रोहू और ये कतला मछलियां पाई जाती हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी यह दोनों, रोहू मछली और कतला मछली। ठीक है, मछली वर्ग में हृदय, देखिए मछली जब आ गया है तो मछली को हम लोग समझ लेते हैं। मछली का जो हार्ट का जो चेम्बर होता है, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछता है कि मछलियों के जो कोष्टक पाए जाते हैं हार्ट में वो कितने होते हैं। तो इनके दो कोष्टक पाए जाते हैं, एक ऊपर को हम लोग क्या कहते हैं आलिंद और नीचे वाले को निलय। तो दो कोष्टक पाए जाते हैं मछली वर्ग में, ये आप लोग समझ जाइए, ये बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। Option A Nelumbo indica, option B Nilmage Hindustani, option C Nelumbo nucifera, option D Nelumbo recurva. देखिए भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है यह क्या है? यह है नेलम्बो न्यूसीफेरा। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो आप लोग समझते होंगे कि अरे ये तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प तो कमल है। तो देखिए आप लोग सही सोच रहे हैं, भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है वो कमल है और कमल फूल का वैज्ञानिक नाम ही क्या है? नेलम्बो न्यूसीफेरा। एक एग्जाम में ऐसा ही घुमा के क्वेश्चन पूछ दिया था, बच्चे ने देखा कि अरे क्वेश्चन तो बहुत इजी आया, भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है पूछा है, और जब यहाँ पर ऑप्शन देखा तो ऑप्शन घुमा कर दे दिया गया था, जो पुष्प है कमल पुष्प उसी का जो वैज्ञानिक नाम दे दिया गया था यहाँ पर नेलम्बो न्यूसीफेरा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेलम्बो न्यूसीफेरा कमल जो होता है, जो आप लोग चित्र में देख पा रहे हैं, इस कमल पुष्प का वैज्ञानिक नाम है। चलिए जब यहाँ पर राष्ट्रीय पुष्प का बात आ गया तो हम लोग राष्ट्रीय वृक्ष और राष्ट्रीय पक्षी और राष्ट्रीय पशु का नाम जान लेते हैं। देखिए राष्ट्रीय जो वृक्ष है वो है बरगद। भारत का जो राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? बरगद, और जिसका वैज्ञानिक नाम क्या है? फाइकस बेंगालेंसिस। फाइकस बेंगालेंसिस यह है वृक्ष बरगद का वैज्ञानिक नाम। उसके बाद है भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी मोर है, जिसका वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? पावो क्रिस्टेटस। यह है पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम। उसके बाद है राष्ट्रीय पशु पशु जो है बाघ, जिसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा पैंथेरा टाइग्रिस। ये आप लोग याद रखिएगा, अगर घुमाकर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग उसका जवाब दे पाए। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। तो भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है कमल, जिसका वैज्ञानिक नाम है नेलम्बो न्यूसीफेरा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव विज्ञान के पिता कौन कहलाते हैं? ऑप्शन ए अरस्तु, option B Huxley, option C Lamarck, option D Theophrastus. तो देखिए, तो जीव विज्ञान का जो पिता है वो अरस्तु को कहा गया है। अरस्तु जो वैज्ञानिक हैं इन्हीं को जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए अरस्तु को ही ये जो जंतु विज्ञान है यानी जूलॉजी, इनके जनक कहा जाता है। बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लेमार्क और ट्रेविरेनस नामक वैज्ञानिकों द्वारा किया गया था, ये आप लोग याद रखिएगा। बायोलॉजी जो शब्द होता है, बायोलॉजी, ये शब्द सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया? तो सर्वप्रथम लेमार्क और ट्रेविरेनस नामक वैज्ञानिकों द्वारा इसका, इस शब्द का प्रयोग किया गया, बायोलॉजी शब्द का। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखिएगा। ये लेमार्क जो है यही बायोलॉजी के सर्वप्रथम लेमार्क और ट्रेविरेनस नामक वैज्ञानिक ने ये शब्द का प्रयोग किया। आई होप आप लोग समझ गए होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक कूट फल है? Option A pome, option B drupe, option C सिसलेस्पा, ऑप्शन डी पीपो। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए, कमेंट कीजिए जल्दी। देखिए जो ड्रूप है, ये ड्रूप क्या है? एक कूट फल का उदाहरण है, ये कूट फल है। देखिए अब हम लोग जान लेते हैं ये कूट फल होता क्या है, पहले ये समझ लेते हैं। वैसा फल जो परिपक्व अथवा पूर्णतः निर्मित अंडाशय है, जिसका निर्माण निषेचन के उपरांत होता है, सामान्यतः इसे इसमें एक फल भित्ति तथा बीज विद्यमान होते हैं, ये कूट फल कहलाते हैं। यानी फल्स फ्रूट यानी झूठा फल किसे कहते हैं? ड्रूप को कहते हैं। एक कूट फल है ये, जो आप लोग चित्र में देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो ड्रूप क्या है? एक कूट फल है। जैसे हो गया सेब हो गया, काजू हो गया, ये सब किसके ये उदाहरण है? तो ये कूट फल के उदाहरण है, एप्पल और काजू। पूर्ण रूप से अंडाशय से निर्मित होने वाले फल को हम लोग ट्रू फल यानी वास्तविक फल कहा जाता है। जैसे लौंग, पौधे की बंद कलियां, ये सब क्या है? ये वास्तविक फल है। तो ये दोनों में आप लोग समझ गए, कूट फल यानी जो फॉल्स फ्रूट है ये भी समझ गए, और जो वास्तविक फल यानी जो ट्रू फल है ये भी समझ गए आप लोग कि पूर्ण रूप से जो अंडाशय से निर्मित होने वाले फल को हम लोग वास्तविक फल कहते हैं, जैसे लौंग, पौधों की बंद कलियां। आई होप आप लोग पूरा क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटभक्षी पादप का उदाहरण है। Option A Tagetes, option B Nepenthes, option C Loranthus, option D Juniperus. इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए जो ये नेफेंथीज है, नेफेंथीज जो है यह कीट भक्षी पादप का एक उदाहरण है। कौन? ये नेफेंथीज। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए कीटभक्षी पादप जो होते हैं वे पत्तियां घड़े के आकार के रूपांतरित होकर पोषण में सहायता करती है। ठीक है, और घटपर्णी और वीनस फ्लाई ट्रैप अन्य कीटभक्षी पादपों के उदाहरण है, जो आप लोग चित्र में देख पा रहे हैं। यही पादप जो हैं कीटभक्षी यानी कीटों का अपना आहार बनाते हैं। इनका जो पत्तियां होती है, देखिए ये घट के समान होती है, घड़े के समान जैसी होती है। जैसे ही उसके बीच में कोई भी अगर कीट आकर बैठता है तो ये पत्तियां का मुंह जो होता है ये बंद हो जाता है और उसी में ये क्या हो जाता है, यह कीट जो होता है मर जाता है और ये पौधा उसका अपना आहार बना लेता है। ठीक है, अच्छा ऐसा क्यों करते हैं ये जो पादप है, ऐसा क्यों करते हैं? देखिए जो कीट में क्या पाया जाता है, नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है, जिसके कारण कीटभक्षी पादप जो मिट्टी से उगते हैं लेकिन उसमें क्या होती है, नाइट्रोजन की कमी होती है, जिसके कारण ये कीटों का भक्षण करते हैं। आई होप आप लोग समझ गए। जो कीटभक्षी जो पादप हैं उनका उदाहरण क्या है, ये नेफेंथिस, ये एक उसका उदाहरण है। ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पशुओं की रेड सिंधी नस्ल निम्न में से किस घरेलू पशु से संबंधित है? ऑप्शन ए भैंस, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी घोड़ा, ऑप्शन डी ऊंट। तो देखिए पशुओं की जो ये रेड सिंधी ये एक तरह का क्या है, एक प्रकार का नस्ल है, ठीक है। यह किसका नस्ल से संबंधित है, किस घरेलू पशु का संबंधित ये नस्ल है? तो ये जो रेड सिंधी है यह होती है ये गाय से, गाय से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए थोड़ा रेड सिंधी के बारे में जान लेते हैं। जो रेड सिंधी नस्ल की जो गाय मुख्यतः पाकिस्तान के कराची में और हैदराबाद में पाई जाती है। तो गायों की ये एक रेड सिंधी क्या है, नस्ल है। कहाँ पाई जाती है? तो मूलतः यह पाकिस्तान के कराची में और हैदराबाद में पाई जाती है, ठीक है। देखिए और गायों की जो सबसे भारी नस्ल पूछता है भारत में, सबसे भारी नस्ल कौन सी है भारत में? तो कांकरेज, ये याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण पौधों का रंग हरा होता है? Option A glucose, option B nitrogen, option C chlorophyll, option D oxygen. तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी कमेंट कीजिए। देखिए जो Chlorophyll होता है, इस Chlorophyll रंग द्रव्य के कारण, उपस्थिति के कारण पौधों का रंग क्या होता है, हरा होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और Chlorophyll पत्तियों में हरे रंग का वर्णक है। पत्तियों में क्या पाया जाता है? ये Chlorophyll पाया जाता है जो हरे रंग का वर्णक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन परजीवी पादप हैं? Option A Cuscuta, option B germanium, option C Amrita, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। देखिए जो कस्कुटा होता है, ये जो कस्कुटा ये क्या है, एक परजीवी पादप है। यानी ऐसा देखिए परजीवी किसे कहते हैं, जो दूसरे के ऊपर आश्रित हो, ठीक है, दूसरे किसी के ऊपर आश्रित हो उसे हम लोग परजीवी कहते हैं। ऐसा पादप देखे होंगे आप लोग, कोई बरगद के पेड़ के, कोई भी पेड़ के ऊपर बरगद का जैसे पेड़ जन्म ले लेता है, अलग अलग जो होते हैं पेड़ पौधे उनके ऊपर आश्रित होते हैं, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, परजीवी पादप कहते हैं। ऐसे पादप को परजीवी पादप कहते हैं, ठीक है। और परजीवी पादप अपना पोषण जो होता है मृत या जीवित जीवधारियों से ही प्राप्त करते हैं, यानी दूसरों से, चाहे वो मरा हो या जीवित हो, ऐसे जीवनधारियों से ही प्राप्त करते हैं। कौन? परजीवी पादप। तो उसी में एक जो है ये कस्कुटा जो ये पौधा है, ये कैसा पौधा है? यह है परजीवी पादप है, परजीवी तरह का पादप है कस्कुटा। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा है, आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये आखिरी क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, निमाड़ी एक नस्ल है। निमाड़ी क्या है? एक नस्ल है। किस प्रकार की नस्ल है, किसकी नस्ल है? ऑप्शन ए भेड़ों की, ऑप्शन बी बकरी की, ऑप्शन सी गाय की, ऑप्शन डी भैंस की। तो देखिए ये जो निमाड़ी है यह किसकी एक नस्ल है? तो यह गाय की एक नस्ल है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। निमाड़ी का उद्गम स्थान कहाँ पर पाया जाता है? यह यह नस्ल कहाँ का है? ये जो निमाड़ी है ये कहाँ का नस्ल है? ये तो ये इंडिया का है, यानी भारत का है। निमाड़ी गाय का मूल स्थान यह भारत में कहाँ पाई जाती है? तो मध्य प्रदेश राज्य में ये पाई जाती है। मूल स्थान इसका मध्य प्रदेश है, भारत का। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। गाय का जो एक नस्ल है वो है निमाड़ी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट कर चुका है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।